हाई बीपी के पेशेंट हर घर में हैं कि आप जब तक उसको डॉक्टर के पास ले जाते हैं डॉक्टर कहता है सौरी आदे गंटे पहले लाते तो हम इने बचा लेते हैं तो उस केस में आपको क्या करना है पांच ऐसे अलार्मिंग कंडिशन कि जब आप इस क्रिटिकल पोजिशन में हो जाते हो कि आपको होम रिमेडी चाहिए बिफोर कि आप डॉक्टर तक पहुंचें आप कुछ ऐसा उपचार क्या करें जिससे हम पेशेंट को हॉस्पिटल तक बहुत अच्छे से पहुंचा सकें और उसको आगे का जो है प्रोसेस ट्रीट्मेंट का दे सकें हाई बीपी के पेशेंट हर घर में है तो उनके रात के टाइम 12 बजे के बाद और 4 बजे के पहले जो है हार्ट पेशेंट का एक बार स्ट्रोक लेना बहुत ही कॉमन होता है लेली के रूटीन में कि आप जब तक उसको डॉक्टर के पास ले जाते हैं डॉक्टर कहता सौरी आदे गंटे पहले लाते तो हम इने बचा लेते तो वो टाइम इस पैम आपको कैसे बढ़ाना है ताकि हम मरीज को ट्रीटमेंट दे सकें तो उस केस में आपको क्या करना है ध इसका बीपी बहुत हाई चला गया है और आपको डॉक्टर तक जाने के पहले अगर उसको स्ट्रोक ना आ जाए लाइफ उसकी खतम होने से बचाने के लिए आपको सिंपली क्या करना है आप कोई भी पीन ले लेंगे पीन लेके आप उसको सिंपल कि जिस तरह से हमने पीन आप घर में सेप्टिपीन ले सकते हैं क्योंकि उसको थोड़ा सा आपने डिटॉल या उससे स्टरलाइस कर लेंगे स्टरलाइस करने के बाद सिंपल आप यहाँ पर प्रिक करेंगे और प्रिक करके यहाँ से आप थोड़ा सा बलड जो है इस तरह से 5-10 ड्रॉक्स इस तरह मिल सकता है दूसरा काम अगर यह भी करने की हिम्मत आप में नहीं है फ्रीच का ठंडा दूद एक ग्लास उस पेशेंट को पिला दे ठंडा दूद पिलाते ही आपके पास डूरेशन बढ़ जाएगी आप दो घंटे तक हॉस्पिटल के अंदर उनको लेके आप जा सकते हैं द्यान रखें दूसरी हमारी अलार्मिंग कंडिशन जो होती है वो होती है ऐसीडिटी की ऐसीडिटी संग्टाइम्स इतना हाई हो जाता है कि रात को सोना मुस्किल सीने में जलन और भारीपन उस केस में भी लगता है जैसे हमें हाट की प्रॉब्लम आ रही है उसमें क्या क करके आपका जहां यह टच हो रहा है यहां से आपने इसको प्रेस करना शुरू किया 22-30 टाइमस इसको आप डीप प्रेस करेंगे ऐसी डीटी बन रही है या फिर सरदर्द हो रहा है एक्स्ट्रीम पोजीशन पे आपको उस समय वो रिलाक्स देना शुरू कर देगा क्योंक इसके बाद यह पॉइंट जहां पर आता है इसके बाद यह पॉइंट जहां पर आता है इसको आप लोकेट करेंगे करेंगे और ध्यान से देखें यहां पे दो आर्टरी आ रही होती है आप जो फील करेंगे दो आर्टरी के वीच में यह यहां पे आपको इस पॉइंट को अब दबाना शुरू कर देना है अगर आप इसको तेज दबाएंगे इमेडेटली आपके वामिटिंग टेंडेंसी जो है वो वहीं स्टॉप हो जाएगी और यह आपके मोशन सिखनेस में भी काम करेगा कहीं आप ट्रावलिंग में जा रहे हैं तो वहां यह काम करेगा अब मोशन सिखनेस को रोकने के लिए घरे लू उपाई क्या करें पुराने जमाने में ध्याने आपको दस पैसे के और उसमें गुलकन और वो सम्मिलाने की मैं सिर्फ कह रही हूं पान के पत्ते वह आप चबाते हुए चले जाएंगे आपको मोशन सिखनेस जो है वो कंट्रोल हो जाएगा तीसरी चीज़ आती है अलर्जी कस्थमा की मतलब एक एक ही आपको स्ट्रोक आया और आपके जो है बि आपके टिप जो है हाथ के जिस पार्ट को टच कर रही है उसको दबाना शुरू करेंगे और यह बहुत पेनफूल होता है ध्यान रखें आप अपने आप इसको दबा नहीं पाएंगे बहुत जादा पेन होता है हमने पेशन्ट को ऐसे किया यह टिप जहां पे आया और यह 90% पेशन्ट को यह पेनफूल वैसे भी होता है आप उठा लीजे अब यह आप इनका टच हुआ था यह जब हम दबाएंगे 90% पेशन्ट को वैसे भी क्योंकि हलके हलके ऐलर्जी की प्राब्लम इन दिनों महामारी के बाद लंग सबके वीक हुए हैं तो सबके जो है यह प पूरा सेक्शन जो है यह यह लोग का है रात को आप क्रीम या तेल लेकर इस सेक्शन की इस तरह से हलके हलके हाथों की मसाज देंगे यह हलके हलके हाथों की मसाज देंगे इससे आपको नींद आनी अच्छी शुरू हो जाएगी साथ में और क्या इंक्लूड करें हमारा ज यहां से जो है energy हमारे जारी है नीचे क्योंकि आपको पता है यह mountain बनावा यहां से energy का flow शुरू होता है तो यह energy जो है पूरी जगह जाएगी और आपको बिल्कुल काम कर देगी शांत कर देगी तो यह five alarming points आपको हमेशा के लिए याद रखना है पता नहीं आज आपने देख कर लें अच्छे से देख लें और समझ जाए और अपना treatment emergency case में जरूर कर लें मैं लीना श्रीगा नेच्रोपाथी और अल्टरनेटिव थेरापी एक्सपर्ट नहीं दिल्ली से मुझसे मिलने के लिए करनाल प्लस से संपर करें